हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आशा करते हो अच्छे होंगे और खूब मन लगा के पढ़ाई कर रहे होंगे। तो मैं जस्ट अभी किचन से काम करके फ्री हुई हूँ और अब मैं जा रही हूँ अपना मनपसंद काम करने। आप सोच रहे होंगे कौन सा मनपसंद काम है, तो आप लोगों को मोटिवेट करना मेरा मनपसंद काम है। वो काम ना जिसको आपको करने में कभी भी ये नहीं लगता है कि नहीं मुझे ये करना पड़ेगा, बोझ लगता है, आपका इंटरेस्ट है तो वो काम आपको करना चाहिए, उसमें आपको success भी मिलती है। और सबसे अच्छी बात ये लगती है कि आप लोग के इतने अच्छे अच्छे कमेंट आते हैं कि दीदी मेरी पढ़ाई अब अच्छी हो रही है, पहले से बहुत अच्छा हो रहा है, मैं टेस्ट दे रही हूँ तो उसमें मैं अच्छे रैंक ला रही हूँ, तो इससे मुझे बहुत अच्छा लगता है कि मेरे tips जो है आप लोगों के काम आ रहे हैं। और एक कमेंट भी आया था कल, तो मैं उसको भी आप लोगों को बताती हूँ और बहुत अच्छा कमेंट था। आप लोग देख सकते हैं ना, लग रहा है जैसे कि मैं नहा के आ रही हूँ, नहा के नहीं, सब पसीना है, लेकिन हाँ ये है कि बाल मैंने अभी धुला है क्योंकि सुबह से टाइम ही नहीं मिला है। तो ऐसे ही काम देखिए करना पड़ता है, जीवन ऐसे ही चलता है। जब तक आप सो नहीं जाते हैं, एक औरत की ज़िंदगी में या एक पुरुष भी कहिए, कोई भी कहिए, वो उसको काम तो करना ही पड़ता है। तो काम से मत भागिए, अपना काम करते रहिए। और देखिए मैं वो कमेंट पढ़ रही हूँ कि दीदी एक बात बताइए, हम जो ऑनलाइन पढ़ते हैं वो जितनी देर पढ़ते हैं उतनी देर लगता है कि पढ़ रहा है, जैसे यूट्यूब पर प्रैक्टिस क्लास, लेकिन दो तीन दिन बाद ऐसा लगता है कि दिमाग जैसे खाली हो गया हो और उस टॉपिक के बारे में कुछ याद ही नहीं रहता। यदि सेव ना करो तो रोज़ नई नई प्रैक्टिस क्लास दिखाई देती है, जिन्हें एक बार देखते हुए ये लगता है कि सब समझ में आ गया। जिन जिन क्लास के नोट्स बना लिए हैं उनका रिवीजन करने का टाइम नहीं मिलता, मन करता है कि उसको बाद में पढ़ लेंगे, तब तक नया टॉपिक यूट्यूब क्लास से पढ़ लें। और इस तरह से कुछ भी तैयार नहीं हो पा रहा है, क्या करूँ कुछ समझ में नहीं आ रहा है, कृपया कुछ मार्गदर्शन दीजिए। जैसे बात यहाँ पे यही है ना कि जैसे आप <coughs> सिलेबस को <coughs> सिलेबस को ना हैंडल नहीं कर पा रहे हैं, आपको सिलेबस इतना बड़ा लग रहा है, आपको ये लग रहा है कि आप एक तरफ से सोच रहे हैं कि आगे हम बढ़े, पीछे वाला सब ऐसा आपको लग रहा है कि छूट रहा है, तो ये चीज़ें तो चलती हैं। अब इसको मैनेज करना आना चाहिए आपको। देखिए हर चीज़ को ना मैनेज करना है, अपनी लाइफ को भी मैनेज करना आना चाहिए, इस चीज़ को भी मैनेज करना आना चाहिए। कैसे आप आगे भी बढ़ेंगे और पीछे की चीज़ों को आप छोड़ेंगे भी नहीं। अब इसके लिए ना मैं एक आपको एग्जाम्पल बताती हूँ, थोड़ा सा सोचिएगा कि हम करते क्या है, ऐसे सिचुएशन में आप क्या करेंगे, वही सिचुएशन हमें यहाँ पे पढ़ाई पे लाने की ज़रूरत है। सोचिए कि जैसे मान लीजिए कि आप कहीं पहाड़ पे गए हैं, खाई है नीचे, हाँ, और वहाँ पर नदी बह रही है, मतलब बहुत उफान पे है नदी, थोड़ा सोचिएगा। और आपको एक रस्से के माध्यम से, आपने देखा भी होगा कि बहुत सारे लोग इस तरह से रेस्क्यू करते हैं, पार करते हैं नदियों को, खाइयों को, और आपको एक रस्से को पकड़ पकड़ के आपको जो है पार करना है उस नदी को। अब आपका पाँव जरा भी फिसलेगा, अगर रस्सी हाथ से छूटेगी तो आप नदी में जाके गिरेंगे, ठीक है, ये सिचुएशन है।
अब आप क्या करेंगे, एकदम बचा बचा के चल रहे हैं, ध्यान से अपने कदम बढ़ा रहे हैं, हाथ में रस्सी को मजबूती से पकड़े हुए हैं और धीरे धीरे करके आगे बढ़ रहे हैं। और उसके साथ एक सिचुएशन ये भी है, आपको एक टास्क दिया गया है कि जो पीछे की रस्सी है जो आप पकड़ के आ रहे हैं उसको समेटते हुए चलना है आपको। ऐसा नहीं है कि वो पीछे छोड़ छोड़ते जाना है उसको, उसको हाथ में उसको सारी चीजों को लपेटते हुए आपको हाथ में वो रस्सी को लेके ही चलना है। अब आप क्या करेंगे, अगर आपको ऐसा टास्क दे दिया गया, आप आगे तो पकड़ पकड़ के बढ़ेंगे रस्सी को, लेकिन पीछे वाली रस्सी को धीरे धीरे लपेटते हुए थोड़ा सा अपने ठहरेंगे, रुकेंगे और फिर उस रस्सी को लपेटेंगे हाथ में, फिर धीरे से आगे बढ़ेंगे, फिर ठहरेंगे, फिर उस रस्सी को हाथ में लपेटेंगे, फिर ठहरेंगे, आगे बढ़ेंगे, फिर उस रस्सी को लपेटेंगे। इस तरह से धीरे धीरे आगे बढ़ते हुए, लेकिन पीछे वाली जो रस्सी आपको हाथ में लेके चलना है उसको बाकायदे आप सहेजते हुए, अगर आप, आप उसको सहेजेंगे नहीं, उसको रोल नहीं करेंगे तो वो रस्सी उलझ जाएगी, है ना, और उसमें गांठ पड़ जाएगी, फिर आप उस, उसमें उलझ जाएंगे, उसको खोलते खोलते उलझ जाएंगे। मैं एक चीज़ समझाने का प्रयास कर रही हूँ, तो इसीलिए आप समझदारी से ये, अगर आप लग-, शुरू से काम करते आए कि उसको सहेजते हुए धीरे धीरे कदम बढ़ा, आगे भी बढ़ रहे हैं और सहेजते हुए उसको अपने पास इकट्ठा भी करते आ रहे हैं, तो आप देखेंगे कि आपने अपना टास्क कंप्लीट कर लिया, कहीं से कोई दिक्कत नहीं हुई। ऐसे ही हमारी पढ़ाई होती है। आप सिलेबस तो पहले उठाइए, आपको रोज का टारगेट डिसाइड करना है, मैं हमेशा बताती हूँ टाइम टेबल बनाना है कि मुझे क्या पढ़ना है। ठीक है, आप क्लास करते हैं, यूट्यूब पे क्लास करते हैं, कहीं भी। पहली बात तो मैंने ये भी बताया था कि आप कहीं भी क्लास नहीं करना है कि आपने यूट्यूब पे कोई भी क्लास देख लिया तो आपने चलो भाई सुनते हैं, सुनने से कभी कुछ नहीं होगा। आप किसी एक दो टीचर जो जिसको भी फॉलो करते हैं करिए, बाकायदे क्लास लीजिए। आज आपने ये पढ़ा, कल ये पढ़ा, आपको बाकायदे तैयार करना है उस चीज़ को, उससे संबंधित प्रश्न भी हल करने हैं। अब इस तरह से जब आप आगे बढ़ेंगे तो आप जब क्लास कर रहे हैं तो वो दिमाग से निकलेगा आपको। एक दो दिन के बाद अगर आप सोचेंगे ना कि आप रिवाइज नहीं करेंगे तो आपको लगेगा कि अरे यार मैंने क्या पढ़ा था, आगे भी बढ़ना है, पीछे का भी भूल रहा है। तो यही करना है कि आपको आगे भी बढ़ना है, थोड़ा सा रुक के उसी में, उसी दिन में आपको एक टाइम टेबल में एक हिस्सा ये भी सेट करना है कि मुझे इतने घंटे या इतने देर ये ये टॉपिक रिवीजन भी करना है। मुझे घंटे मत देखिए, आप ये सोचिए कि मुझे ये ये टॉपिक को रिवीजन भी करना है, तो आगे भी बढ़ते जाइए, पीछे की चीज़ों को रोज रिवीजन करते जाइए। इस तरह से नियम बना के चलेंगे तो कभी भी चीज़ें निकलेंगी नहीं। और हाँ, ये एक बार के करने से नहीं होगा, ये प्रोसेस एक बार करने से बिल्कुल भी नहीं होगा। अनगिनत, मैं तो कह रही हूँ ना कि जब मैंने तैयारी की थी, अनगिनत कोई सीमा नहीं है रिवीजन करने की। जब तक आपका एग्ज़ाम नहीं हो जाता है, बस रिवीजन पर रिवीजन चलता रहे। आप बिल्कुल मत गिनिए कि इतना इतनी बार मैंने कर लिया, अरे यार दिमाग में चीज़ें बैठ गई, अब तो ये चीज़ें मुझे भूलेंगी नहीं, कतई नहीं। अगर कितना भी चीज़ याद हो, अगर आप उसको एक दो दिन चार दिन छोड़ देंगे, वो चीज़ों में आपको डाउट होने लगेगा। तो इस तरह से प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है, टेस्ट देना बहुत ज़रूरी है। तो यही चीज़ है कि आगे धीरे धीरे बढ़ते जाइए, लेकिन उसी टाइम टेबल में एक समय ऐसा सेट करिए कि आपको रिवीजन करना ही करना है। फिर आगे बढ़िए, फिर उसी में रिवीजन पीछे कुछ कल जो मैंने पढ़ा था या दो चार दिन पहले पढ़ा था उसको मैंने रिवीजन करना ही करना है। तो इस तरह से धीरे धीरे आप बढ़ेंगे ना, तो आप देखेंगे कि कोई चीज़ें आपकी छूट नहीं रही हैं। और घबराने से कभी काम नहीं होता है। जब लगे कि बहुत ज़्यादा सिलेबस हो गया है, बहुत ज़्यादा चीज़ें हो गई हैं, मैनेज नहीं हो रहा है, उसको पार्ट में बांटना शुरू कर दीजिए। ठीक है, साहित्य को अलग लीजिए, व्याकरण अलग लीजिए, आपका जो भी सब्जेक्ट है, अलग अलग सब्जेक्ट के लोग भी मुझे देखते हैं, उसको पार्ट में बांटना शुरू करिए कि इस ये वाला जो पार्ट है उसका ये ये टॉपिक मैं आज पढ़ूंगी, कल पढ़ूंगी, एक हफ्ते के अंदर मुझे कितना तैयार कर लेना है, है ना, दस दिन में कितना तैयार कर लेना है, पंद्रह दिन में कितना कर, एक जैसे ना कहते हैं ना कि रोज का टारगेट होना चाहिए, हफ्ते का टारगेट होना चाहिए, पंद्रह दिन का होना चाहिए, और आप फिर पूरा मतलब ओवरऑल देखिए कि एक महीने में आपने कितना करे किया। आप बैठे बैठे पहले से ही अंदाजा कर लीजिए कि मुझे दो तीन महीने के अंदर या जितना भी म-, मतलब महीना अपना देख लीजिए कि मुझे पूरा सिलेबस इतनी बार रिवीजन कर लेना है। तो आगे भी बढ़ना है और पीछे की चीज़ दोहराने भी है। यही तरीका होता है पढ़ने का, रिवीजन रिवीजन रिवीजन, बस रिवीजन समझ भागी जितनी बार पढ़ेंगे रिवीजन करेंगे दिमाग में चीज़ें बैठेगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मेरे ख्याल से आपको ये चीज़ समझ में आई होगी कि कैसे चीज़ों को मैनेज करें। तो चलिए कोई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, कोई भी बात होगी तो कमेंट के माध्यम से बताइएगा।